नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं Bhagya Guru कार्यक्रम। Bhagya Guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा वार है, ये सारी बातें बताएंगे। इसके बाद बात करेंगे आज के महामंत्र के कि महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, इससे आपको क्या फायदा होगा। फिर बात करेंगे बारह राशियों की भी बारे में कि किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन आध्यात्मिक क्षेत्र में जाएगा, कौन भूमि भवन खरीदेगा, किसको किस क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए Bhagya Guru कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 28 नवंबर 2023 दिन है मंगलवार और सूर्योदय होगा सवेरे छः बज के तिरपन मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के तेईस मिनट पर और आज जो चंद्रोदय होगा शाम को छः बज के दो मिनट पर होगा। चंद्रास्त होगा सुबह सात बज के छियालीस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा वृष राशि में, कृष्ण पक्ष है, प्रतिपदा तिथि है, रोहिणी नक्षत्र है, सिद्ध योग है। और आज का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह सैंतालीस से लेकर बारह बज के उनतीस मिनट तक है। राहु काल है दो बज के छियालीस मिनट से लेकर चार बज के पाँच मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। एक बात का आपको ध्यान रखना है आज कि आज आप जो भी कार्य करें पूरी निष्ठा के साथ करें। आपका वृष राशि का चंद्रमा है, चंद्रमा अनुकूल होने के नाते आपको अपार सफलता मिलेगी। अगर कोई देशाटन तीर्थाटन करना चाहते हैं, यात्रा पहले से निर्धारित है, तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल के करें। राहु काल में कोई भी ना कार्य ना करें और ये ध्यान रखें कि शुभ मुहूर्त में क्या क्या कार्य लाभप्रद होता है। अब आइए बात करते हैं आज के महामंत्र की। ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट। यह जो महामंत्र है संकट मोचन हनुमान जी का है। यदि आपकी कुंडली में मंगल ग्रह खराब है, मंगल के नाते आपकी दिक्कत हो रही है, तो आप इस महामंत्र का एक माला तीन माला रोज जप करिए। आप पर संकट मोचन हनुमान जी की कृपा बरसेगी और आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। यदि आपको रोग, शत्रु, परेशानियां तंग कर रही है तो इस मंत्र से आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। यदि आपकी कुंडली में एक चार सात आठ बारह में मंगल है, मांगलिक होने के नाते आपका जो वैवाहिक जीवन खराब है, इस मंत्र के जप करने से वैवाहिक जीवन उत्तम होगा, परेशानियां उत्तरोत्तर कम होगी। आपको क्या करना है कि लाल चंदन का माला लेना है और मंगलवार के दिन इक्कीस मंगलवार कम से कम इस मंत्र का एक माला तीन माला आप जप करें, आपको निश्चित रूप से प्रचुर मात्रा में, में लाभ होगा।
अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, बारह राशियों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन राजनीति में जाएगा, किसको उच्च पद की प्राप्ति होगी, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन विधिवेत्ता बनेगा, ये सारी बातें बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से लाभ होगा, किस रंग के प्रयोग करने से महान उन्नति होगी, सावधानी क्या बरतना, उपाय क्या करना है, सारी बातें बताऊंगा। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, भाग्य से सारे कार्य आपके संपन्न होंगे, इच्छाओं के पूर्ण होने का समय चल रहा है, चतुर्दिक लाभ होगा, धन धान के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा और कई महत्वपूर्ण कार्यों में वृद्धि का योग बन रहा है। नया व्यापार करने का अवसर मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए कालखंड बहुत अच्छा है, समय आपका उत्तम चल रहा है, खूब मेहनत करिए, टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए। आप इंजीनियरिंग के क्षेत्र में बड़ा कर सकते हैं, लॉ के फील्ड में कुछ बड़ा कर सकते हैं, मैनेजमेंट के फील्ड में अच्छा कर सकते हैं। जो धनार्थी है उनके लिए बहुत अच्छा, जो व्यापारी हैं उनके लिए व्यापार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। सावधानी क्या बरतनी है, एकाग्र होकर अपने कार्य क्षेत्र में लग जाइए, सफलता मिलने का प्रबल योग बन रहा है। और आज आपको उपाय क्या करना है, सूर्यदेव को जलाभिषेक करिए, लाल वस्तु का दान करिए। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपको प्रयासरत कार्यों में महान सफलता मिलेगी। लेखन कार्य से धन मिलेगा, परिश्रम से अत्यधिक धन लाभ प्राप्त होने की संभावना बन रही है। आध्यात्मिक विकास का योग बन रहा है। अर्थात यात्रा, तीर्थाटन, देशाटन इत्यादि से आज आपको बड़े पैमाने पर लाभ मिलते हुए दिख रहा है। सरकारी नौकरी के लिए बहुत अच्छा योग चल रहा है। आपकी परिस्थिति अनुकूल है, खूब मेहनत करिए, धन अर्जित होगा। अगर कोई भी कोर्ट कचहरी न्यायालय में वाद विवाद चल रहा होगा तो उसमें आपको विजयश्री मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना होगा। उपाय क्या करना है, सफेद वस्त्र का दान करिए, दूध से बनी मिठाई गरीबों में वितरण करिए। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है बैगनी, लक मीटर सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको रुका हुआ धन प्राप्त होगा। प्रयास कार्यों में सफलता मिलेगी। जिस कार्य के लिए प्लानिंग कर रहे हैं उस कार्य में आपको बड़ी सफलता मिलेगी। परिवार में नए मेहमान के आगमन से मन प्रसन्न रहेगा। पत्नी का सुख प्राप्त होगा। चतुर्थिक लाभ से मन प्रसन्न रहेगा। पत्नी को सरकारी नौकरी मिल सकती है। उनकी हेल्थ वेल्थ को लेकर के जो आपकी चिंता है समाप्त होगी। और पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें। सावधानी क्या बरतनी है, निगेटिव में न जाएं। जितना पॉजिटिव सोचेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज आपको उपाय क्या करना, हरा चारा गाय को खिलाने की जरूरत है। भगवान श्री गणेश को पंचमेवा का खीर अर्पित करें। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आपको ध्यान रखना है कि आप बहुत तनाव में रहते हैं, छोटी छोटी बात को लेकर परेशान रहते हैं, तो ऐसा न करिए। आज अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाएं। आज आपकी बड़ी सफलता आपका इंतजार कर रही है।
विद्यार्थियों के लिए, उनके करियर के लिए बहुत ही अच्छा समय चल रहा है। जो आपके विरोधी हैं, जो षड्यंत्र करें, सब असफल होंगे और हिडन शत्रुओं की संख्या में वृद्धि होगी। रोग और शत्रु परास्त होंगे। दूर देश की यात्रा होगी। कुछ बड़े कार्य कर सकते हैं। आध्यात्मिक विकास होगा। आध्यात्मिक गुरु के मिलने से मन आपका प्रसन्न रहेगा। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, जो आपके अंदर ऊर्जा है उसको सही दिशा में लगावें, निगेटिव थॉट में न जाएं और थोड़ा सा एक्टिव होइए, आलस्य का परित्याग करिए। उपाय क्या करना, लाल वस्त्र का दान करें, जरूरतमंद को भोजन व शिक्षा की व्यवस्था करना आपके लिए श्रेष्ठ कर रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको नए व्यापार एवं व्यवसाय से लाभ मिलेगा। आज आपको व्यापारिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी होगी। अगर कोई भी विदेश में नया व्यवसाय या पूंजी निवेश करेंगे तो आपके लिए फायदेमंद होगा। नया व्यवसाय खोलने का अवसर मिलेगा। साहित्यिक जगत के लिए आज आपका दिन बहुत अच्छा है। अगर आप लेखक हैं, साहित्यकार हैं तो आपको लेखन कार्य से धन मिलेगा। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा हो तो आपको विजयश्री मिलेगी। आपकी परेशानियां समाप्त होंगी। दूर देश की यात्रा होगी और सरकारी नौकरी के लिए बुलावा आ सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें और सोच समझ करके नए कार्य करने की जरूरत है। आपका समय अच्छा चल रहा है। उपाय क्या करना है, सूर्यदेव को को जलाभिषेक करिए, उनकी पूजा अर्चना करिए। कैसे करेंगे, एक तांबे का लोटा ले लीजिए, उसमें जल डालिए, चावल को लाल रंग में रंग लीजिए जिसको अक्षत कहते हैं, और लाल फूल डाल करके केसर डालिए, केसर का तिलक लगाइए और सूर्यदेव को सवेरे सवेरे प्रातःकाल उनको जलाभिषेक करिए। ओम घृणी सूर्यान्वेष मंत्र का जप करिए। सूर्य का आदित्य हृदय स्तोत्र का भी पाठ कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है मैरून, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको लेखन और साहित्य के क्षेत्र से लाभ मिलेगा। फाइनेंस के मामलों में आज आपको बड़ा लाभ मिलेगा। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा। सम्मान प्राप्त होने की संभावना बन रही है। जमीन जायदाद खरीदने का अवसर मिलेगा। कृषि भूमि खरीदेंगे, आपको संतान सुख मिलते हुए दिख रहा है। खासतौर से जो विद्यार्थी हैं उनके लिए कालखंड अच्छा है। खिलाड़ियों के लिए समय अच्छा चल रहा है। यदि आप शेयर ट्रेडिंग में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। पेट्रोलियम और गैस के फील्ड में अगर नया व्यापार करने की योजना बना रहे हैं तो आपके लिए अच्छा है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन बेहतर है। सावधानी क्या बरतनी है, आप अपनी ऊर्जा का सही दिशा में प्रयोग करें, निगेटिव सोच से बचें। उपाय क्या करना, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करिए। ओम गौरी पुत्राय श्री गणेशान्वेष मंत्र का जप करिए। शुभ अंक छः, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको मान सम्मान में वृद्धि होगी। रोजी रोजगार से आपको लाभ मिलेगा। आयात निर्यात का योग बन रहा है। माता पिता का सुख मिलेगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। नए मेहमान के आगमन से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको अचानक बड़े पैमाने पर धन लाभ होते हुए दिख रहा है, जिससे आपकी माली हालत सुदृढ़ होगी। आज आपको अपने आत्मसम्मान को लेकर चिंतित होने की जरूरत नहीं है। पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें, पॉजिटिव रहें।
आप बेवजह निगेटिव सोचते हैं, जो आपके लिए दिक्कत होती है। सावधानी क्या बरतनी है? रोग और शत्रु से सावधानी बरतें। उपाय क्या करना है? आज आपको उपाय में अपनी बहन को श्वेत रंग का वस्त्र दीजिए या चांदी का सिक्का गिफ्ट करिए। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज आपको चारों तरफ से धन लाभ प्राप्त होने का योग बन रहा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन आपका प्रफुल्लित रहेगा। भाई बहन के लिए सुख के संसाधनों में वृद्धि होगी। नए कार्य संपन्न होंगे। नए कार्य के संपन्न होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। नई इंडस्ट्री लगा सकते हैं, उसका योग बन रहा है। खिलाड़ियों के लिए समय उत्तम चल रहा है। विदेश जाने का अवसर मिलेगा। विदेश से धन अर्जित करेंगे। आयात निर्यात से धन लाभ होगा। अपने हेल्थ वेल्थ को लेकर के सचेत रहिए। सावधानी क्या बरतनी है, अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है? आज हनुमान जी की पूजा करें और हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा इस मंत्र का जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि की जातक हैं, आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना है। यदि आप कोई किताब लिखना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है। संपादकीय कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। संपादन, वीडियो एडिटिंग, संगीत, म्यूजिक में अच्छा रचना कर सकते हैं। कहानी लिख सकते हैं, किताब लिख सकते हैं। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। सरकारी नौकरी मिलने का योग बन रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में पदोन्नत होगी और पदोन्नत का योग भी बन रहा है। अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगावें। पांडित्य कर में रुचि बढ़ेगी। मंदिर इत्यादि का निर्माण करेंगे। धार्मिक अनुष्ठान में रुचि बढ़ेगी और मंदिर इत्यादि के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। धर्म के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। और यदि आप शिक्षा के क्षेत्र में प्रयत्न कर रहे हैं तो आज आप लेक्चरर हो सकते हैं, प्रिंसिपल हो सकते हैं, एचओडी हो सकते हैं, वाइस चांसलर हो सकते हैं। उसके लिए आज का दिन आपके लिए बड़ी बेहतरीन है। तो आज आपको शुभ समाचार मिलने का योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहिए। उपाय क्या करना है? पीली वस्तु का दान करें और अपने पर्स में हल्दी की एक गांठ जरूर रखें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो जातक मकर राशि के हैं उनको आज गुस्सा नहीं करना है। कोई भी त्वरित निर्णय न लें। त्वरित निर्णय आपको हानि पहुंचा सकता है, भारी नुकसान हो सकता है। नए प्रकार के व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। व्यापारिक स्थिति मजबूत होगी। शुभ कार्य करने का योग बन रहा है। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो अपने भाई बंधु, माता पिता या जो गुरु हैं या वेलविशर हैं उनकी राय लें। जमीन एवं वाहन खरीदने का योग बन रहा है। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। आपको नए तरह के कार्यों से लाभ मिलेगा। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा। कंस्ट्रक्शन अगर करते हैं तो उससे बड़े पैमाने पर लाभ मिलेगा। किसी भी स्ट्रेंजर से कोई डील ना करें, नहीं तो आपका पैसा डूब सकता है। सावधानी क्या बरतनी है? अत्यधिक व्यय करने से बचें। उपाय क्या करना? सरसों के तेल का दीपक जलाइए, काला छाता दान करिए। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की।
जो कुंभ राशि की जातक है, आज आपकी पारिवारिक स्थिति शानदार होगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। भाई बहन के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है, उनको रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। भाई बहन के सुख और संसाधनों में बढ़ोतरी होगी। नई इंडस्ट्री लगा सकते हैं, नया व्यापार करने के अवसर मिलेंगे, रुका हुआ धन मिलेगा, जो धन आपका फंसा हुआ है उसको मिलने की संभावना बढ़ बन रही है। विद्यार्थियों के लिए, खिलाड़ियों के लिए समय बहुत अच्छा है। जो विद्यार्थी हैं, अगर वो वकालत के फील्ड में, मैनेजमेंट के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, इंजीनियरिंग के फील्ड में करना चाहते हैं, तो उनके लिए अच्छा है। जो खिलाड़ी है उनको खेल जगत से लाभ मिलेगा, मैच भी जीत सकते हैं और आज आपको बड़ा अवार्ड मिलेगा। और मैच के द्वारा, खेल के द्वारा आज आपको सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का भी योग बन रहा है। धन की स्थिति आपकी शानदार होगी। सावधानी क्या व्रत नहीं है, जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें और अपने हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है, जरूरतमंद की मदद करें, उनको भोजन करावें और चिड़ियों को, कौवों को या काली गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग हरा, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि बहुत भावनात्मक संबंधों में भरोसा रखते हैं तो अपने भावनाओं पर नियंत्रण रखें, क्योंकि कई बार भावेश में आके जो भी निर्णय लेते हैं आपको नुकसान हो जाता है। तो दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लें। वाणी से धन लाभ होगा, आपकी वाणी बड़ी कीमती होगी तो उससे धन लाभ होगा। समय का सदुपयोग करिए, समय आपके अनुकूल चल रहा है, भाग्य आपका साथ दे रहा है, भाग्य से सारे कार्य आपके संपन्न होंगे। जितना आप मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा धन लाभ होने की संभावना बन रही है। प्रचुर मात्रा में धन लाभ का योग बन रहा है, तो खूब मेहनत करिए, धन की स्थिति अच्छी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे और अपने को इमोशनल थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है, आपका समय स्वर्णिम चल रहा है, समय का सदुपयोग करिए। उपाय क्या करना है, आज आपको क्या करना है कि आप अपने पीली वस्तु का दान करें और गाय को रोटी गुड़ खिलाना न भूलें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है 28 तारीख, तो आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेर सारी शुभकामनाएं। आप खूब प्रगति करिए, आगे बढ़िए, आपका चतुर्दिक विकास हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि हो और जो भी आप चाहते हैं आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है एक। एक नंबर वाले जो जातक होते हैं बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है, नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ेगी, राजनीतिक लाभ मिलेगा, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, माता पिता का सुख मिलेगा, नई नौकरी के लिए अच्छा है, कालखंड आपके लिए अच्छा जाएगा। देखा जाता है जनवरी से लेकर के जून तक का कालखंड स्वर्णिम है, उत्तरोत्तर विकास होगा, प्रगति होगी, एकेडमिक करियर होगा, घर में नया मेहमान आएगा और आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। पुनः जो जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड, इसमें थोड़ा उतार चढ़ाव आएगा, थ्रेट आ सकती है, कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। अपने चुनौतियों का सामना करते हुए आगे बढ़ेंगे तो देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा है।
दूसरी बात का ध्यान रखना है कि सावधानी क्या बरतनी है, गुस्सा नहीं करना है, अपने को चैनलाइज होकर कार्य करना है और अपने को खूब मेहनत करके आगे बढ़िए, आपको बड़ी सफलता मिलेगी। उपाय क्या करना है, पूरे वर्ष पर्यंत हनुमान जी की आराधना करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा और हनुमान चालीसा का पाठ करिए, ठीक रहेगा। पुनः आपको जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेर सारी शुभकामनाएं। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। आज हम आपको बताएंगे कि जो ये सप्ताह होता है, सप्ताह में आज का दिन मंगलवार है। आज दिन, इस दिन के स्वामी होते हैं मंगल, और यह दिन हनुमान जी के लिए समर्पित है। यदि आप रोग और शत्रु से अपने को घिरे महसूस कर रहे हैं तो आप क्या करें कि बजरंग बाण का पाठ करिए। यदि आपके शरीर में दर्द हो रहा है, दर्द ठीक नहीं हो रहा है और आप बहुत ही बेहद परेशान हैं, तो भी बजरंग बाण का पाठ करें, आपकी परेशानियां दूर होंगी। यदि आपको लगता है कि संकटों में है, आपका दिन ठीक नहीं हो रहा है, लोग आपको तंग करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र से 24 बार आप हवन कर दीजिए, सामान्य हवन से लेकर के, तो हनुमान जी की कृपा आप पर बनेगी। और क्या करें कि 11 लड्डू ले लें चने के बेसन का और हनुमान जी के मंदिर में तुलसी दल के साथ अर्पित करें। आप देखेंगे इस तरीके से इक्कीस मंगलवार करिए, आप देखेंगे कि आपकी परेशानियां दूर होंगी और आपका ग्रह भी ठीक होगा, मंगल ग्रह भी ठीक होगा। तो इस तरीके से करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद है। Bhagya Guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए न्यूज स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।